नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आस पर। सो सोलर मॉड्यूल्स को लेकर एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सामने आ रही है। भारत ने एक बार फिर से china से जो आने वाले चीप और Sub-Standard Solar मॉड्यूल्स हैं उनके ऊपर शिकंजा कसा है। ये कहा है कि हम लोग china से आने वाली इन आइटम्स को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाली खबर लाइव मिंट की है जो कि आज से कुछ चार पांच दिन पहले सामने आई थी। Module quality norms to be tightened, और इसका एजेंडा केवल यही है कि कुल मिला के जो बाहर से किसी भी कंट्री से, not just china, किसी भी कंट्री से अगर सोलर मॉड्यूल्स india में आते हैं तो उनका जो स्टैंडर्ड है वो हाई होना चाहिए, तभी जाकर के हम लोग उसको एक्सेप्ट करेंगे। इसी के बारे में हम लोग डिटेल में बातचीत करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे कोर्स में एनरोल नहीं किया है आप लोग कर सकते हैं, स्पेशली वो विद्यार्थी जो कि UPSC 2023 के Prelims एग्जाम में अपीयर कर रहे हैं। आपके लिए हम लोग लेकर आए हैं current affairs का Crash Course, जिसमें कि एक साल के current affairs साथ में संबंधित स्टैटिक कंटेंट अवेलेबल करवाया जा रहा है। और इस कोर्स पे चल रही है शानदार सेल, जिसमें कि आपको इस पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो रहा है मात्र नौ सौ नौ रुपए में। ध्यान रखिए दोस्तों, ये प्राइस केवल आज रात तक ही वैलिड है, थर्टीएथ अप्रैल की रात तक ही वैलिड है। अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो एनरोल कर सकते हैं। इसमें एनरोल करने का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ऑल्सो अगर आप लोग अपनी टेस्टिंग करना चाहते हैं तो Testbook आपके लिए लाया है Testbook पास, जिसमें कि दो साल का Testbook पास अवेलेबल हो रहा है मात्र दो सौ चौबीस रुपए में। और ये भी आपको प्राइस तभी मिलेगा अगर आप मेरा Coupon Code Anirudh pass use करते हैं। ऑल राइट, तो I am sure आपने सुना होगा about the Jawaharlal Nehru National Solar Mission. दोस्तों ये वाला जो मिशन है आज से कई साल पहले अनाउंस किया गया था, जिसमें कि ये कहा गया था कि india में 2022 के एंड तक हम लोग 20,000 मेगावाट का सोलर पावर का डिप्लॉयमेंट करने वाले हैं। 20,000 मेगावाट अगर हम इसको गीगावाट में ट्रांसलेट करें तो ये बेसिकली बनता है 20 गीगावाट्स। इनफैक्ट ये टारगेट बहुत ही छोटा था, तो आज से कुछ साल पहले की बात है, इस टारगेट को रिवाइज कर दिया गया था कि हम लोग 2022 तक 100 गीगावाट का सोलर पावर डिप्लॉयमेंट india में करना चाहते हैं। हालांकि टारगेट तो अचीव नहीं हुआ, लेकिन अगर हम देखें तो करंट जो हमारे नंबर्स हैं वो भी काफी अच्छे नंबर्स हैं। अगर हम लोग आंकड़ों की बात करें तो India currently stands fourth in solar photovoltaic deployment across the globe as on end of 2021। अगर हम लोग सोलर पावर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी की बात करें तो हम लोग 62 गीगावाट्स के बड़े आंकड़े के आसपास पहुंच चुके हैं। और ये जो नंबर्स हैं ये थर्टीएथ नवंबर 2022 के नंबर्स हैं। उसके बाद भी कुछ चार पांच महीने निकल चुके हैं, तो आप लोग अंदाजा लगा लीजिए कि लगभग लगभग हम लोग चार से पांच गीगावाट इसमें ऐड कर सकते हैं, तो मोटा मोटा हम लोग शायद 66 या 67 गीगावाट के नंबर के आसपास पहुंच चुके हैं। इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें तो पिछला जो हमारा कैलेंडर ईयर जो कि अभी गुजरा है 2022 का कैलेंडर ईयर, उसमें india के द्वारा 13 गीगावाट का एडिशन किया गया है, जो कि केवल पिछले एक वर्ष के अंदर अंदर किया गया है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है? इसमें प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि पिछले लगभग दो साल के अंदर जो हमारी कुल मिला के एडिशन हुई है सोलर मॉड्यूल्स की, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 22 गीगावाट की है, उसमें से जो 13 गीगावाट का हमने सोलर मॉड्यूल्स को डिप्लॉय किया है उनकी एफिशिएंसी काफी कम है। ये स्टेटमेंट मैं नहीं कह रहा हूं, ये स्टेटमेंट जो हमारे पावर मिनिस्टर हैं श्री आर के सिंह, उनके द्वारा दिया गया है। उन्होंने कहा कि we have an absence of sufficient module capacity with the required efficiency, मतलब कि हमारे पास वैसे मॉड्यूल्स कम हैं जिनकी एफिशिएंसी अच्छी हो। इन्होंने कहा कि पिछले दो साल में जो हमने 22 गीगावाट की डिप्लॉयमेंट करी है उसमें लगभग लगभग 13 गीगावाट की डिप्लॉयमेंट ऐसी हुई है जो कि लोअर एफिशिएंसी वाले मॉड्यूल्स की डिप्लॉयमेंट हुई है। अब इस एफिशिएंसी को कैसे मेजर करते हैं, तो यहां पर देखिए इन्होंने कहा है कि एफिशिएंसी कम से कम 21% की होनी चाहिए। अगर आपको 21% की एफिशिएंसी एक सोलर मॉड्यूल से या फिर एक सोलर फोटोवोल्टिक सेल से चाहिए तो आपको जो सेल तैयार करना है वो 22 से 23% की एफिशिएंसी वाला सेल तैयार करना पड़ता है, तब जाकर के आप 21% एफिशिएंसी वाला एक सोलर मॉड्यूल उससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन हम लोग बहुत सारे जो सोलर मॉड्यूल्स जो कि बाहर से आ रहे हैं उनमें इतनी एफिशिएंसी नहीं है, जो कि बहुत बड़ा कंस्ट्रेनिंग फैक्टर है, जिसकी वजह से इवन दो हम लोग डिप्लॉयमेंट तो कर रहे हैं लेकिन अल्टीमेटली उसमें से उतना सोलर पावर का जनरेशन ही नहीं है, तो हम लोग उसका उतना फायदा नहीं उठा पाते हैं। और इसी के चलते गवर्नमेंट ने यह फैसला किया है कि अब यानी कि आज से हम लोग जो चीप Chinese Imports हैं इनके ऊपर जो नॉर्म्स हैं वो और भी ज्यादा सख्त करने वाले हैं। The government plans to raise quality norms and standards for solar modules and cells in a bid to stop cheap and badly made Chinese imports जो कि india की मार्केट को फ्लड कर रहे हैं, और ये इंश्योर करना चाहते हैं कि केवल हाई क्वालिटी जो मॉड्यूल्स हैं they are used for government backed solar projects. आप लोग यहां पर देख भी पाएंगे कि आज से चार साल पहले की बात है, 2019 में इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा एक लिस्ट लाई गई थी जिस लिस्ट का नाम था approved list of module manufacturers, जिसमें कि इन्होंने ये कहा था कि जो भी इस A L M M list के तहत आएंगे केवल उन्हीं मॉड्यूल मैन्युफैक्चरर से सामान हम लोग बाहर मंगवा पाएंगे। इस लिस्ट में इन्होंने उन सभी कंपनीज के नाम लिखे हुए हैं जो कि गवर्नमेंट रन स्कीम्स के लिए अगर आपको सोलर पैनल्स को खरीदना है तो इस लिस्ट में आने वाली कंपनीज से ही आप उनको खरीद पाएंगे। ये वाली लिस्ट बहुत बार रिवाइज हो चुकी है। इसकी जो लेटेस्ट लिस्ट है 27 फरवरी तेईस को अनाउंस करी गई थी, जिसमें जो कि इसमें टेंथ टाइम रिवीजन हुई है। इसमें नंबर ऑफ कंपनीज की संख्या काफी बड़ी है। शुरू शुरू में जब ये लिस्ट रिलीज हुई थी इसमें केवल 23 सोलर कंपनीज थी, जिससे कि आप लोग बेसिकली सोलर पैनल्स को खरीद सकते हैं। आज की घड़ी में लिस्ट जो है वो एक्सपैंड हो चुकी है 91 को, लेकिन गवर्नमेंट का इस लिस्ट को लाने के पीछे एजेंडा बड़ा क्लियर था कि हम लोग इस लिस्ट में केवल उन्हीं कंपनीज को डालेंगे जो कि चीप और सब स्टैंडर्ड आइटम्स को नहीं बेचते हैं। इनफैक्ट जो यहाँ पे सोलर मॉड्यूल्स के मैन्युफैक्चरर्स हैं ना, उनको BIS यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा भी अप्रूवल दिया जाता है, उसके बाद ही जाकर के उनको इस लिस्ट में डाला जाता है और तभी उनसे प्रोक्योरमेंट करी जाती है। और ये यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया गया कि china मेड जो मॉड्यूल्स हैं वो सफिशिएंट नहीं है, वो जो यहाँ पे एफिशिएंसी क्राइटेरिया है यानी कि 21% वाला जो क्राइटेरिया है उसको मीट नहीं करते हैं, और इसीलिए हम लोग बेसिकली china से आने वाले मॉड्यूल्स के ऊपर अब एक तरीके से क्रैकडाउन करने वाले हैं। और इसी के चलते गवर्नमेंट ने जो कस्टम ड्यूटीज हैं वो भी काफी बढ़ा दी हैं। हालांकि ये अप्लाई तो पहले ही हमने कर दी थी, अनाउंस तो पहले ही कर दी थी, लेकिन ये बहुत देर तक इसको डिले करते रहे बिकॉज ऑफ कोविड नाइनटीन, क्योंकि india में मैन्युफैक्चरिंग उतना पिकअप नहीं कर पा रही थी। लेकिन अब काफी ज्यादा स्ट्रांगली इनको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। इनफैक्ट आप देखेंगे तो सोलर पीवी मॉड्यूल्स के ऊपर इन्होंने कहा है कि जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है वो 40% की होगी और जो सोलर पीवी सेल्स होंगे उनके ऊपर बेसिक कस्टम ड्यूटी 25% की होगी। और ये एजेंडा यही है कि china से आने वाले जो सस्ते इंपोर्ट्स हैं ना, उनको india में नहीं आने देना चाहते हैं। ये देखिए, ये अनाउंसमेंट आज से 2 साल पहले की है, लेकिन गवर्नमेंट अब इस चीज को लेकर काफी ज्यादा सीरियस हो चुकी है कि china से डेफिनेटली ऐसे इंपोर्ट्स india में नहीं आने देंगे। अच्छा, ऐसा नहीं कि हम लोग केवल china से आने वाले इंपोर्ट्स पे क्लैंप डाउन कर रहे हैं, हम लोग साइड बाय साइड india में जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको भी पुश करने के लिए पीएलआई स्कीम लेकर आ चुके हैं। अगर आप याद करेंगे पिछले साल के यूनियन बजट में 22-23 वाले बजट में अनाउंस किया था 19,500 करोड़ का एलोकेशन किया गया था under the solar PLI scheme, जिसके चलते हम लोग हाई एफिशिएंसी मॉड्यूल्स को india में मैन्युफैक्चर करेंगे। और ये बल्कि इन्होंने ये भी उसमें अनुमान लगाया है कि अक्टूबर 2024 तक हम लोग 7.4 गीगावाट का जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वो india में लेकर आएंगे। अप्रैल 2025 तक हम लोग 16.1 गीगावाट कैपेसिटी को india में लेकर आएंगे एंड जो रिमेनिंग 15.4 गीगावाट कैपेसिटी है उसको अप्रैल 2026 तक india में लेकर आया जाएगा। और ये सारा का सारा जो इतना सारा मैन्युफैक्चरिंग है ये केवल पीएलआई स्कीम के तहत ही होने वाला है। तो हम लोग बाहर से आने वाली चीजों के ऊपर क्लैंप डाउन कर रहे हैं और india में हाई एफिशिएंसी मॉड्यूल्स वाली चीजों को बनाने के लिए अच्छा पुश भी एनकरेज कर रहे हैं। आप यहाँ पे देख पाएंगे ये खबर जस्ट आज से एक महीना पहले की है। Government allocates 39,600 megawatt domestic solar module manufacturing capacity under PLI tranche 2। मतलब कि पीएलआई में पैसा इस तरीके से एलोकेट किया जा रहा है कि ये अनुमान लगाया जाता है कि उस पैसे से हम लोग कितना basically directly solar modules manufacture कर पाएंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से एलोकेशन इसमें किया जा रहा है। साथ ही में एक अच्छी खबर बल्कि ये भी है कि china से इंपोर्ट्स के ऊपर क्लैम्प डाउन केवल हम ही नहीं कर रहे हैं बल्कि यूएस के द्वारा भी किया गया है। दोस्तों ये खबर आज से तीन चार महीने पुरानी है, मैंने इसको लेकर सेपरेट वीडियो भी बनाई थी, लेकिन तब भी मैंने यही बताया था कि india के सोलर मॉड्यूल्स को फायदा हो रहा है because china के सोलर मॉड्यूल्स के ऊपर यूएस ने क्लैम्प डाउन किया है तो भारत को फायदा हो रहा है। china के ऊपर क्लैम्प डाउन इसलिए किया जा रहा है because वहां पर उनके ह्यूमन राइट्स वायलेशन के चलते बेसिकली ये किया गया है और उन्होंने भी फोर्टी परसेंट का कस्टम ड्यूटी उनके ऊपर लगा दिया है। और अगर आप आंकड़ों की बात करें तो india के जो सोलर मॉड्यूल के एक्सपोर्ट्स हैं वो भी काफी बढ़ चुके हैं। बल्कि अगर आप देखेंगे कि data from the commerce ministry showed that quarter on quarter sequential growth stood at four ninety nine percent, मतलब कि ऑलमोस्ट फाइव टाइम्स हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ चुके हैं, अ, सोलर मॉड्यूल के, और जिसमें ninety four four percent of the exports are directly to the United States of America. तो हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं वो यूएसए को काफी ज्यादा बढ़ चुके हैं। बल्कि इंडियन सोलर मॉड्यूल्स की डिमांड इतनी बढ़ चुकी है कि ये भी कहा जा रहा है कि हम लोग वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ को भी जल्द ही ये वाले सोलर मॉड्यूल्स एक्सपोर्ट कर पाएंगे, जो कि इवेंचुअली वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ बेसिकली इनको दूसरी कंट्रीज में भेजते हैं जहां पर, अ, इनको लगता है कि बहुत ज़्यादा स्कोप है सोलर एनर्जी को हार्नेस करने का, तो वहां पर इनको ये लोग, अ, डिप्लॉय करेंगे। तो हम लोग डायरेक्टली वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ को भी ये वाले सोलर मॉड्यूल्स अब एक्सपोर्ट करने वाले हैं। सो ओवरऑल सोलर मॉड्यूल और सोलर इंडस्ट्री के लिए बहुत अच्छी खबरें सामने आ रही हैं। आपकी इस पूरी की पूरी चीज़ को लेकर क्या राय है जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों एक बार फिर से बताना चाहूंगा कि अगर आपने कोर्स में एनरोल नहीं किया है तो अभी भी कर सकते हैं using the coupon code Anirudh, और इसमें जो आपको प्राइस मिलेगा that is only and only nine hundred nine rupees. Thank you so much for listening. Stay tuned and.